जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, मैं रे आप सभी के सामने एक बार फिर स्वागत करता हूं आपके अपने प्यारे प्लेटफॉर्म Achieve CAPF CDS पे। काफ़ी दिनों बाद मुलाकात हो रही है, रीज़न भी बताऊंगा, बट उससे पहले मैं आप सबके सामने लेकर आया हूं दोस्तों एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पॉइंट। ठीक है, नया साल ऑलमोस्ट हमारे पास है, दो चार दिन की बात है, नया साल आने ही वाला है और आशा करता हूं कि आप में से काफ़ी स्टूडेंट्स ने अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट कर दी होगी और बहुतों ने तो शायद नहीं भी की होगी, इंतज़ार कर रहे होंगे कि सर 2024 आएगा तो अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करेंगे। तो जिसने कर दी है बहुत अच्छी बात है, जिसने नहीं की है वो प्लीज़ अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करे। बट आप सभी के सामने मैं एक पॉइंट लेकर आया हूं दोस्तों, आप लोग जो प्रिपरेशन कर रहे हैं हमेशा याद रखिए कि प्रिपरेशन प्रायोरिटी पर डिपेंड करती है। ठीक है, आपको इस चीज़ को समझना होगा कि कौन से सब्जेक्ट्स को आपको सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी देनी है। अब दोस्तों क्योंकि नया साल सामने है और मैं नहीं चाहता कि अब भी जाकर हम लोग कोई गलती करें, तो मैं आपके सामने वो तीन पिलर लेकर आया हूं CAPF CDS के, वो तीन पिलर जिस पर पूरा का पूरा आपका CAPF हो या CDS हो, चाहे सर आपका CAPF एग्जाम हो चाहे वो CDS का एग्जाम हो, इन तीन पिलर्स पर टिका हुआ है। और वो तीन पिलर क्या है, आपके सामने है, आपके सामने है वो तीन पिलर, हिस्ट्री, साइंस और ज्योग्राफी। सर अभी तक आपने नोटिस किया होगा पिछले कुछ सालों में मैं आपसे पॉलिटी, मैथ्स इन पर ज़्यादा जोर देने के लिए हमेशा कहता आया हूं। साइंस तो देखिए हमेशा से रहा है हमारा, ज्योग्राफी भी रहा है, हमने कोड भी दिया था आपको लास्ट ईयर, याद होगा आपको, एसपीजी। बट सर देखिए समय के साथ साथ ना रिक्वायरमेंट बदलती है और ये हम ऐसा नहीं है कि हमारे खुद दिमाग से मनगढ़ंत चीज़ें निकल कर आती हैं कि हाँ पॉलिटी दे दो इस बार, मैथ्स दे दो इस बार। सर ऐसा नहीं है, चीज़ों को पहले एनालाइज किया जाता है। जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज करेंगे, जो कि हमने किया है, और वो एनालिसिस मैं आपको अभी दिखाऊंगा। देखो मैं कभी भी बिना प्रूफ के आपके सामने नहीं आता हूं दोस्तों। तो सबसे पहले तो ये समझ लो कि भाई साइंस, ज्योग्राफी और हिस्ट्री ये आपके तीन पिलर्स हैं। सर 2024 नया साल आने वाला है, बस उस नए साल में आप लोग कहीं से कहीं तक भी गुमराह ना हो। आपको सबसे पहले वो तीन पिलर का जिक्र आपके दिमाग में हमेशा रहना चाहिए। मेरी सबसे पहली बस यही कोशिश है इस नए साल में कि सर ये तीन सब्जेक्ट अगर आपके रेडी हैं अभी तो बहुत अच्छी बात है, आप बहुत ही सही डायरेक्शन में जा रहे हैं, और अगर नहीं रेडी हैं तो आप इन तीनों को तैयार करिए। अब देखो तैयार करते समय भी आप एक बहुत बड़ी गलती करोगे जो मैं आपको इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। ठीक है, वो गलती आप क्या करोगे, वो गलती आप क्या करोगे मैं इस वीडियो के एंड में बताऊंगा। बट पहले मैं आपको प्रूफ दे देता हूं कि मैं इन तीनों सब्जेक्ट को क्यों पिलर, मैं पिलर क्यों कह रहा हूं CAPF CDS का। सर एक बार जरा नजर डाल लेते हैं लास्ट टेन ईयर के एनालिसिस पर, 2014 से 23 के एनालिसिस पर।
सर इसे बनाया है, लास्ट ईयर भी हमने आपको प्रोवाइड करा था, इस बार भी काफी बच्चों का कहना था कि सर एक और 10 साल का एनालिसिस इस साल को इंक्लूड करते हुए बना दीजिए, तो आपके सामने है। देखिए साइंस, आप सबको पता है कि साइंस की इंपॉर्टेंस हमेशा से बहुत ज्यादा रही है। इस एग्जाम में अगर कोई भी चीज सबसे इंपॉर्टेंट है, आप में से कोई नया बच्चा अगर इस चीज को सुन रहा है तो भाई समझ लो कि साइंस की इंपॉर्टेंस इस पेपर में सबसे ज्यादा है, सबसे ज्यादा। आपकी जिंदगी में जितना ऑक्सीजन इंपॉर्टेंट है उतना ही इस पेपर में CAPF CDS में साइंस इंपॉर्टेंट है। तो सबसे ज्यादा जो क्वेश्चन दोस्तों आते हैं साइंस से आते हैं, 29, 25, 30, 30, 20, मतलब अगर आप एक रेंज लेकर चले ना तो 30 क्वेश्चन आपके इसी सब्जेक्ट से आने वाले हैं। उसके बाद अगर कोई इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होता है ना दोस्तों तो वो है आपका ज्योग्राफी, ठीक है, ये हमारा सेकंड पिलर है, ठीक है, सामने है आपके सेकंड पिलर, 20 क्वेश्चन, 19, 19, 19, 18, 20, 22, मतलब ऑन एन एवरेज आप मान के चल सकते हैं कि 20 क्वेश्चन हमारे यहां से पूछे जाते हैं, ठीक है। देख लिया आपने यहां पर, यहां 19, यहां पर हमने देख लिया लगभग 29, 30 क्वेश्चन, यहां पर हमने 20 के आसपास के क्वेश्चन देखे। अब ये पूछेंगे आपकी सर ये तीन क्वेश्चन क्या है? भाई ये तीन ना एनवायरनमेंट के क्वेश्चन है, जिन्हें अलग से कोई सब्जेक्ट मानकर मत चलिएगा, क्योंकि ऐसा बहुत ज्यादा एनवायरनमेंट से क्वेश्चन अभी नहीं आ रहे हैं कि आप लोग जाकर शंकर आईएएस की बुक उठा, उठाकर पढ़ने लगे या फिर कोई भी पीएमएफ आईएएस की कुछ इस तरीके से बुक्स आती हैं, तो वो सब नहीं पढ़ना है, कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ बेसिक अपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को देखो, आपका काम बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद थर्ड इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट दोस्तों हिस्ट्री, 20 क्वेश्चन हर साल। मतलब अगर आपने कभी ये एनालिसिस देखा होगा, देखो ये चीजें तभी पता लगती है दोस्तों जब आप कुछ कुछ एनालिसिस करते हो, कुछ स्टैट्स बनाते हो, ठीक है, कुछ नंबरों के साथ छेड़छाड़ करते हो, खेलते हो, ढूंढते हो कि भाई 23 में कितने आए, कहां से आए, कौन से आए, 22 में कहां से आए, तो आप देखेंगे हिस्ट्री में 20 क्वेश्चन, 18, 21, 19, 19, ऑन एन एवरेज 20 क्वेश्चन हमेशा हिस्ट्री से पूछे गए हैं। फिर मैथ्स की बात करें तो 15, पॉलिटी 9। देखो पॉलिटी जो हम एसपीजी का कोड लेकर चल रहे थे सर, वो पी को मैंने पीछे इसलिए ही खींचा है क्योंकि पॉलिटी में सिर्फ अब देखो चीजें डिक्रीज हो रही हैं, लाइक 21 में 14, 20 से देखते हैं, चलिए 20 में 21 थे, 21 में 14 हुए, 22 में और कम हुए 11, और 23 में जाकर 9 हो गए। देखा आपने किस तरीके से हमारा जो नंबर है नीचे गिर रहा है। तो देखो एक चीज और मैं आपको बता दूं भाई, पॉलिटी में जैसे नंबर गिर रहा है पर यूपीएससी का कोई भरोसा नहीं है, यूपीएससी ऐसे गिरे हुए दाव को ही उठाकर खेलती है, हो सकता है कि कल ये 9 जाकर 20 21 हो जाए। तो आपको ऐसा नहीं है कि पॉलिटी को एकदम छोड़ देना है, हमें इस चीज को समझते हुए अपनी स्ट्रेटेजी डेवलप करनी है, पहले साइंस देन ज्योग्राफी फिर हिस्ट्री। बट ऐसा नहीं है कि पॉलिटी को भी मिस कर देना है, पॉलिटी भी बहुत अच्छे से करेंगे, बट प्रायोरिटी समझिए कि हमें सबसे पहले ये तीन सब्जेक्ट जो बिल्कुल हम देख रहे हैं कि पिछले 5-6 सालों से ना हमेशा टॉप में ही रहे हैं, तो वो तो करने ही करने हैं सबसे पहले, ठीक है।
चलिए, ये आपने एनालिसिस देख लिया 2023 का, ठीक है। करंट अफेयर की भी अच्छी खासी इंपॉर्टेंस है, इकोनॉमी की भी। देखो ये तो चलो ठीक है, मतलब मेन चीज जो मैं आपको समझाना चाहता हूं ना कि इसी समय जो समय रहे है आपके पास, इसमें जल्दी से जल्दी ये तीन सब्जेक्ट कर लो, क्योंकि इन तीन सब्जेक्ट्स के मार्क्स अगर आप देखोगे ना दोस्तों तो 30 ऑलमोस्ट यहां से ले लो, 20 ये 20 ये, टोटल कितना हुआ? अगर मैं इन तीनों सब्जेक्ट्स की बात करूं तो सर 30 40 50 60 70, सर 70 क्वेश्चन, 70 क्वेश्चन आप समझ सकते हैं। अगर ये तीन सब्जेक्ट्स आपने बेहतरीन कर लिए ना, आपकी कट ऑफ सिर्फ इन तीन सब्जेक्ट से बाहर हो जानी है। सोच के देखिए कि कट ऑफ आपकी सिर्फ तीन सब्जेक्ट पर डिपेंड करती है। तो सर क्या ये पिलर नहीं हुए आपके इस पूरे यूपीएससी के, CAPF के, CDS के बच्चे भी? आइए चलो CDS का देख लेते हैं, आप बच्चों का भी एग्जाम है, CDS का भी एनालिसिस मैं लेकर आया हूं। 2023 बिल्कुल लेटेस्ट टू, तेईस वन, बाईस टू, देखिए पिछले आठ सालों का, पिछले आठ पेपरों का एनालिसिस लिया है, सालों का नहीं, ठीक है, ये थोड़ा सा यहां मिस्टेक हुआ है, 20 से 23 तक का। तो इसमें साइंस देखेंगे, ये भी 30, मतलब साइंस तो ऑन एन एवरेज इन्होंने 30 का ना एक आंकड़ा पकड़ लिया है। ज्योग्राफी ऑलमोस्ट 19, 20, 22, 21, तो वही आप 20 मान के चलिए। फिर देन हिस्ट्री 21, तो आप यहां पर भी क्या देख रहे हो, 30 प्लस 19 प्लस 20 कितना हुआ सर, 70 क्वेश्चन। 70 क्वेश्चन CDS में, 70 क्वेश्चन CAPF में, कितना बड़ा आंकड़ा है सर। 125 में से 125 में से 70 क्वेश्चन आपके इन तीन सब्जेक्ट से आ रहे हैं और इधर 120 में से 70 क्वेश्चन। सर सबसे पहले जाकर ना ये तीन सब्जेक्ट्स को रगड़ डालो, रगड़, ठीक है। अब मैं जो एक बात बताने वाला था आप सबको कि एक और चीज है जो आप गलती अभी करेंगे, ये थोड़ा सा ज्यादा ध्यान देना, क्योंकि लगभग आप में से सभी बच्चों को इस चीज का पता है कि यार ये तीन इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है। बट अब जो मैं एक चीज बताने वाला हूं दोस्तों, सबसे जरूरी चीज ध्यान रखना, जो ये टाइम आपके पास है अभी इस समय जनवरी जो आपके पास आने वाला है, सबसे पहले आप इन तीनों सब्जेक्ट्स में से अगर मैं आपको कहूं तो आप क्या कौन सा सब्जेक्ट उठाने की कोशिश करोगे, जरा सोच कर बताइए कि आप कौन सा सब्जेक्ट पहले करोगे। सर आप पता है क्या उठाओगे, सबसे पहले साइंस उठाओगे, उसके बाद ज्योग्राफी उठाओगे, यहां आपका पूरा जैन खत्म होगा, यहां आपका फेब खत्म होगा, यहां मार्च और अप्रैल आ जाएगा। सर मार्च अप्रैल में जब आप हिस्ट्री करने जाओगे ना, इतने परेशान हो जाओगे इस हिस्ट्री को करते करते, आप इस हिस्ट्री को या तो बीच में ही स्किप कर दोगे या फिर इसे छोड़कर ही चले जाओगे, इग्नोर ही कर दोगे कि यार ये तो बेकार ही सब्जेक्ट है, यहाँ से कुछ आने नहीं वाला, अलग अलग तरीके के बहाने बनाओगे। क्यों बनाओगे सर? ये हिस्ट्री इतना वास्ट सब्जेक्ट है ना, इसके अगर मैं आपको सोर्सेस बताने लगूँ ना, कम से कम पूरा का पूरा पन, दस, दस से पंद्रह बुक्स आपको हिस्ट्री के सोर्सेस में मैं आपको गिना सकता हूं। तो यहाँ थोड़ा स्मार्टली वर्क करेंगे, वो कैसे करेंगे मैं उस पर भी बात करूंगा, पर मेरी बात को पहले समझिए मैं क्या बोलना चाह रहा हूं कि अगर आपको अभी कोई सब्जेक्ट उठाना है, अगर आपकी प्रिपरेशन हो गई है, अगर आपने जो है अभी प्रिपरेशन नहीं स्टार्ट की है या फिर हिस्ट्री नहीं पढ़ी है, तो मैं कहूँगा दोस्तों सबसे पहला जो सब्जेक्ट अभी आपको उठाना है, जो नया साल आ रहा है, अगर थोड़ी सी भी अकल लगानी है तो वो हमें सबसे पहले हिस्ट्री में लगानी है। जितना भी अभी एनर्जी है, शुरुआत करो सर 2024 की हिस्ट्री से। क्यों मैं ये कह रहा हूं सर, इन तीन, इन ट्रिनिटी में, तीनों ट्रिनिटी में आपका सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट है, तीनों इंपॉर्टेंट है, बट ये हिस्ट्री क्यों करने के लिए मैं बोल रहा हूं सर, क्योंकि अगर आप इस समय हिस्ट्री नहीं कंप्लीट करोगे ना तो फेब मार्च ये सब, ये टाइम जाते ही ना, जैसे जैसे ही मार्च जाएगा ना दोस्तों, अप्रैल मई जून मई में आपके ऊपर इतना प्रेशर पड़ेगा ना, आप पेपर टू की चिंता कर रहे होंगे, अलग से CDS का प्रेशर होगा या कोई दूसरा एग्जाम होगा या फिर मैथ्स दिमाग खराब करेगा, इकोनॉमी, मतलब आप ऐसे प्रेशर में इतना जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है उस पर फोकस ही नहीं करेंगे। और ऊपर से सर इसको ना अच्छा खासा टाइम चाहिए। साइंस को और ज्योग्राफी को आप या तो आपने अभी भी तैयार कर रखा होगा, अभी तक जो है इनको ही सर इज्जत हमेशा मिलती आई है, बट इसको रिस्पेक्ट नहीं मिली है। इसको रिस्पेक्ट देने का समय यही है। अब देखो प्रायोरिटी भी ना सर टाइम पर बेस्ड होती है, ठीक है, थोड़ा सा टाइम का भी ध्यान देना होता है। अब अगर यही बात आप मुझसे पूछेंगे ना मार्च अप्रैल में जाकर कि सर अब कौन सा सब्जेक्ट पढ़े मुझे, अगर इन तीनों में से बताइए, तो सर उस समय मैं हिस्ट्री को बिल्कुल इग्नोर करूंगा। मैं भी आपकी जगह होता ना तो मैं भी कहता कि हिस्ट्री को उस समय मत उठाना, क्योंकि सर ये ना सरदर्द है। अगर ये सरदर्द उस, उस समय आपने पाला ना हिस्ट्री का, तो आपका साइंस भी ले डूबेगा, आपका ज्योग्राफी भी ले डूबेगा। तो अगर कोई सब्जेक्ट अभी करना है तो सर हिस्ट्री लेकर चलो। ये मेरा आपसे एक बड़े भाई की तरह सजेशन है, अगर आप मुझ पर बिलीव करते हो तो सर थोड़ा सा यकीन रखो, पेपरों का एनालिसिस, पूरे इस एग्जाम की समझ बहुत अच्छे से है मुझे, और मैं ऑलमोस्ट अपने गेम चेंजर के सभी स्टूडेंट्स को इस हिस्ट्री पर दो महीने की रगड़, पिछले दो महीने से सर मैं क्यों यूट्यूब पर नहीं आ पा रहा था, सबसे पहले तो मैं आप सभी से माफ़ी मांगना चाहूँगा दोस्तों। कारण यही था कि पिछले दो महीने से हम लोग गेम चेंजर में हिस्ट्री पर ऐसा रगड़ा लगा रहे थे, ऐसा रगड़ा लगा रहे थे कि सर वहां पर डेढ़ हज़ार क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, सौ से ज़्यादा लेक्चर्स और ढाई सौ पेजेस से ज़्यादा का नोट्स हमने तैयार किया है। और सर वो ऐसा है, अगर आप किसी भी हमारे गेम चेंजर के स्टूडेंट से पूछेंगे कि भाई हिस्ट्री अब कैसा है, तो सर मैं यकीन से कह सकता हूं कि उस बंदे का हिस्ट्री अब एकदम जीरो से हीरो बन चुका होगा, और वो पूरा कॉन्फिडेंट होगा कि यार हिस्ट्री में अब लेकर आ जाओ मुझे, जितना वो पहले नहीं था। तो मेरा यहाँ पर बस आपके वो यही कहना है दोस्तों कि हिस्ट्री को सबसे पहले तैयार करें, फिर उसके बाद साइंस और ज्योग्राफी में से जो भी आप पिक करना चाहें पिक करें, बट हिस्ट्री की इंपॉर्टेंस मुझे आपको बतानी थी। 2023 जाने से पहले मैं आपको एक सीख, एक सबक दे पाऊँ 2024 के आने से पहले, तो शायद मेरे लिए इससे अच्छा कुछ और अपॉर्चुनिटी नहीं होगी। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ समझ में आई होगी। अब एक और सबसे बड़ा सवाल कि सर ये हिस्ट्री, अब आपने अब ज्ञान तो दे दिया, पर यह भी ज्ञान दे दो कि कवर कैसे करना है। तो सर ऑलरेडी CAPF के ऊपर या CDS के ऊपर ना बहुत सारी यूट्यूब पर वीडियो पड़ी है, बट मैं फिर भी आपको बहुत अच्छे तरीके से हिस्ट्री में कैसे क्या कवर करना है, कौन सी बुक कवर करनी है, कैसे करनी है, सर मैं काफ़ी इनोवेटिव और स्ट्रक्चर्ड वे में आपको ये ज्ञान, ये गाइडेंस दे सकता हूँ। बट उससे पहले मुझे जानना होगा कि क्या आपको वाकई उस चीज़ की ज़रूरत है। तो एक बार सर अपने कमेंट सेक्शन में आप प्लीज़ इस चीज़ का कमेंट एक बार करें कि हाँ सर हिस्ट्री को कैसे कवर करना है, आप प्लीज़ डिटेल में बताइए, तो फिर हम एक नेक्स्ट वीडियो हिस्ट्री पर लेकर आएंगे। ठीक है, तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगर आपके कुछ कमेंट्स आते हैं तो हम लोग हिस्ट्री को कवर करने की एक स्ट्रेटजी, एक अलग स्ट्रेटजी जो यूट्यूब पर पड़ी है वो, वो सब नहीं, कुछ अलग तरीके से कि आपको और बेहतर तरीके से थोड़ा डिटेल में चीज़ों को प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को समझते हुए समझाया जाए कि हिस्ट्री में करना क्या है, तो वो मैं आपके साथ लेकर आऊँगा। ठीक है, उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया है, हमारी मेहनत पसंद आती है, हमारी रिसर्च, ये सारा जो एनालिसिस है 10 साल का, 8 साल का, CAPF CDS का, ये सारी चीज़ें अगर आपको पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, यूट्यूब पर करें, टेलीग्राम पर सर ये हमारा चैनल का आईडी है, प्लीज़ इसे जो है ज्वाइन करें। और माफ़ी चाहता हूँ फिर से एक बार सर, कुछ समय से मैं आपके साथ नहीं था, बट अब क्योंकि हमारे पास टाइम अब थोड़ा ज़्यादा नहीं है, मतलब कम भी नहीं है और बहुत ज़्यादा भी नहीं है, तो अब जम के आप लोगों के साथ मैं खड़ा हूँ और मेहनत करते हैं। ठीक है, चलिए फिर अपना ध्यान रखिए। जय हिंद दोस्तों।